तो मुंबई में मानसून ने दस्तक दे दी है। एक दिन पहले ही मुंबई में मानसून पहुंच चुका है और इस मानसून से मुंबई का क्या हाल है ये हम अब आपको तस्वीरों से दिखाएंगे कि कैसे यहां पर सुबह से हो रही बारिश ने मुंबई का हाल बेहाल कर दिया है। मेट्रो की रफ्तार पर ब्रेक लग चुका है, कई जगहों पर ट्रैफिक जैम लग चुका है, कई मेनहोल उफन कर बाहर आ रहे हैं और सड़कों को लबालब कर रहे हैं। ये छह तस्वीरों में साफ हो रहा है कि कैसे इस वक्त जहां तहां मुंबई में जिंदगी पटरी से उतर चुकी है। सायन, बांद्रा, कुर्ला, चेम्बूर, कोलाबा, सांताक्रूज में हो रही बारिश ने वहां का हाल बिगाड़ दिया।
बारिश की वजह से गांधी मार्केट में भी जल जमाव है, लेकिन ये तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं सायन रेलवे स्टेशन से, जहां ट्रैक पूरी तरह से पानी में डूब चुका है। ट्रैक्स दिखाई तक नहीं दे रहे हैं और उसी के ऊपर से, उसी डूबे हुए ट्रैक से ट्रेन इस वक्त गुजर रही है। रफ्तार बेहद धीमी, विजिबिलिटी बारिश के दौरान कितनी कम इन एरियाज में रही उसकी भी तस्वीर आप देखिए। इसके अलावा सड़कों पर भी ट्रैफिक काफी धीमी गति से चल रहा था। वर्ली में इस वक्त मुस्तफा शेख मौजूद हैं। मुस्तफा, क्या हालात अभी हैं मुंबई के अलग अलग इलाकों में, सबसे ज्यादा प्रभाव कहां पर है?
अंधेरी सबवे
मुस्तफा, आवाज पहुंच रही है आप तक?
मुस्तफा से दोबारा संपर्क साधने की कोशिश करेंगे। इस बीच सायन रेलवे स्टेशन की तस्वीर देखिए कि कैसे वहां पर मेट्रो रेल, जो कि आपसे कुछ ही दिन पहले शुरुआत हुई है इसकी, लॉकडाउन के बाद कम क्षमता से मेट्रो चलाई जा रही है।
और एक ट्रेन।
सभी यात्री इसमें नहीं सफर कर सकते हैं, कुछ ही फीसदी यात्री सफर कर सकते हैं। इसके बावजूद अब दूसरा रोड़ा मेट्रो की राह में है, वो है बारिश का।
हमारे साथ विद्या इस वक्त मौजूद हैं। विद्या, आप जिस इलाके में हैं वहां पर अभी क्या हालात हैं? और हालांकि अब बीच में मुंबई में रफ्तार धीमी हो गई थी बरसात की, लेकिन फिर भी निचले इलाकों की स्थिति जल जमाव से मुश्किल भरी दिखाई देती है।
जी बिल्कुल, अभी तो इनफैक्ट यहाँ जो अभी इस वक्त मैं अंधेरी सबवे में हूँ और यहाँ पर तो जल जमाव भर रहा है। ये देखिए, ये जो नाले आप देख रहे हैं, ऊपर के जो इलाके हैं वहां से पानी आ रहा है इन इलाकों में और ये सीधे जा रहा है अंधेरी सबवे, क्योंकि लो लाइंग एरिया है, गड्ढा है बड़ा सा, पूरा सबवे है, जाहिर सी बात है पानी भरा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, इस सड़क पे भी लोग, यहाँ पे बीएमसी के अधिकारी खड़े हैं, कह रहे हैं बार बार लोग बीएमसी के कि यहाँ इस तरफ गाड़ियां मत लाइए। वहीं कुछ लोग यहाँ देख लीजिए अपनी डेयर डेवलरी दिखा रहे हैं और फिर भी इसमें चल के आ रहे हैं। बीएमसी के अधिकारी अभी भी हमने देखा, पुलिस के अधिकारी और बीएमसी के अधिकारी दोनों मिलकर लोगों को कह रहे हैं कि मत जाइए ऐसी जगहों पे। तेज रफ्तार देखिए आप, पानी की आप रफ्तार खाली मीनाक्षी देख लीजिए। यहाँ पर जो ये सड़क नहीं, नाला ज्यादा लग रहा है और आसपास के जो नालों का जो पानी है वो भी यहाँ पर आ रहा है। हाई टाइड का समय है, जाहिर सी बात है जो नाले जिनके जरिए से बाहर निकासी होनी चाहिए उन्हीं नालों के जरिए समुद्र का पानी वापस शहर में आ जाता है। यही वजह है कि जो लो लाइंग एरियाज हैं, खास तौर से जैसे कि ये इलाका जो है अंधेरी का, उनमें पानी भर जाता है, समुद्र का पानी है, बरसात का पानी है। और यही वजह है कि जैसे जैसे बरसात थोड़ी धीमी होगी, लो टाइड जैसे शुरू होगा, ये शहर को थोड़ा सा निजात मिलेगा। लो टाइड में तेज बरसात में भी दिक्कत नहीं होती है मुंबई को। हाई टाइड है, तेज बरसात हो रही है, इसी वजह से मुंबई वासियों को इस वक्त थोड़ी दिक्कत का सामना जरूर करना पड़ रहा है।
ठीक है,
अनलॉकिंग शुरू हुई है, लोग अपने काम की तरफ ध्यान देने का कोशिश कर रहे थे, लेकिन ऐसे में तेज बरसात जो उनकी जिंदगी है जो शुरू पटरी पे आने ही वाली थी उस पर थोड़ी सी लगाम लग गई है, क्योंकि यहाँ पर वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पे आप देख लीजिए ज्यादा ट्रैफिक पानी नहीं भरा है। वेस्टर्न रेलवे की वो लाइन है, यहाँ पे ट्रेन चल रही है।
ठीक है विद्या, लौटेंगे आपके पास।